Good morning, dear student. Today we will start our sixth chapter of science, Changes around us. हमारे चारों ओर परिवर्तन। कौन कौन से चेंजेस हमारे चारों ओर होते हैं, इसका हम स्टडी करेंगे आज। What a fun would it be if you suddenly get some magical power to change things around you. क्या होता है यदि आपको मिल जाती कोई मैजिकल पावर जिससे आप क्या करते, चेंज करते अपने चारों ओर जो आपके थिंग्स हैं उनको। What are the things you would want to change. वो कौन कौन सी चेंज वस्तुएँ ऐसी होती है या कौन कौन सी ऐसी थिंग्स होती जिनको आप चेंज करना चाहते हैं। We not have magical powers of course. हमारे पास कोई भी मैजिकल पावर नहीं है। <clears throat> But we can still change, लेकिन हम कुछ चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। A few things around us, जो हमारे चारों ओर हैं। Perhaps many things. Can you list a few things. क्या आप ऐसी चीज़ों का लिस्ट बना सकते हैं? You can change around you, जो आपके चारों ओर या आप उनको चेंज कर सकते हैं। विथ नो मैजिक इन्वॉल्व, जिसमें कोई भी मैजिक इन्वॉल्व ना हो। Many changes are taking place around us on their own. हमारे चारों ओर बहुत सारे ऐसे चेंजेस होते हैं जो क्या होते हैं, खुद ब खुद होते रहते हैं। In the fields the crop changes from time to time. जो फील्ड होते हैं जहाँ पर ग्रेन्स वगैरह लगाए जाते हैं, वहाँ क्या होता है, क्रॉप्स जो होती हैं, क्रॉप्स उनमें चेंजेस टाइम टू टाइम दिखाई देते हैं। Sometimes leaf fall from trees, कि कभी कभी क्या होता है, पेड़ों से पत्तियाँ गिरती हैं। Change colour and dry out, कभी उनमें परिवर्तन होता है, कभी नई लीव्स आती हैं, कभी वो सूख करके झड़ जाते हैं। द फ्लावर ब्लूम, फूल खिलता है, एंड then वेदर अवे, और उसके बाद सूख जाता है, मुरझा जाता है। Are any change happening in your body, क्या ऐसे कोई चेंज हैं जो आपकी बॉडी में भी होते हैं? हाँ, बहुत सारे चेंज होते हैं हमारे बॉडी में भी।
जैसे your nail grow, जैसे हमारे क्या होते हैं, जो नेल्स होते हैं हाथ के, पैरों के, वो क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। Your hair grows, हमारे बालों की लेंथ भी बढ़ती है। You grow taller taller and your weight increase as you grow. हम जब छोटे होते हैं तो हमारी हाइट क्या होती है, बहुत छोटी होती है, लेकिन हमारी एज धीरे धीरे बढ़ती है तो हम लंबे भी होते हैं, हमारे वेट में भी इंक्रीजमेंट दिखाई देते हैं। Did you realise either that so many changes are taking place around you all the time? तो हम समझते हैं कि हमारे चारों ओर बहुत सारे परिवर्तन जो होते हैं वो लगातार होते रहते हैं। Can you change, can some of the change be grouped together? क्या ऐसे कोई चेंजेस हैं जिनको हम एक पर्टिकुलर ग्रुप में क्या कर सकते हैं, ग्रुप ग्रुप्ड कर सकते हैं? How can you group various changes? आप वेरियस जो अलग अलग चेंज हो रहे हैं उनको कैसे ग्रुप करेंगे, कैसे उन्हें एक ग्रुप में डालेंगे? It might help if we find some similarities between them. ये हेल्पफुल होगा तब जब हमें उनके बीच में कुछ सिमिलरिटीज़, कुछ समानताएँ दिखाई देंगी। Can all change always be reversed? हम इस बेसिस पे क्या कर सकते हैं, उन्हें एक ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं। <clears throat> क्या जो सारे चेंजेस हमारे चारों ओर हो रहे हैं वो रिवर्स्ड हो सकते हैं? क्या वो पुनः अपनी पूर्वावस्था में आ सकते हैं? टेक अ बलून, एक बलून लेना है एंड ब्लो it, और उसको फुलाना है। Take care that it does not burst, और उसमें इतनी ज़्यादा हवा नहीं डालनी है कि वो फूट जाए। The shape and size of the balloon have changed. जो बैलून का साइज है या फिर जो उसका शेप है वो क्या हो गया, चेंज हो गया है। फिगर 6.1 में देखो एक गर्ल क्या कर रही है, हवा हवा भर रही है बैलून के अंदर, तो उसका साइज और शेप उसका क्या हो गया है, चेंज हो गया है। Now let the air escape the balloon. अब आपने क्या करना है, उस बैलून में से वो हवा को बाहर निकाल देना है।
Activity two, take a piece of paper, एक पेपर का पीस लेना है आपने, and fold it as shown in figure 6.2। और फिगर 6.2 में जैसे आपको दिया गया है एक पेपर और एक हेलीकॉप्टर, हाँ, तो इन दोनों को आपने पेपर की हेल्प से ऐसा आपने क्या बनाना है, एक, एक हेलीकॉप्टर आपने बनाना है। You have change the sheet of paper into a toy aeroplane. आपने क्या किया, जो आपके पास सीट थी पेपर की उससे आपने क्या बना लिया, टॉय एरोप्लेन बना लिया। You may have lots of fun in flying this plane. अब आपने क्या किया, बहुत ज़्यादा आपने मस्ती की उस प्लेन से जो आपने बनाया था उसको आपने उड़ाया। Once you are tried, tired of it, जब आप इस ऐसा करते करते आप जब थक जाते हैं, अनफोल्ड the paper again, आप उस पेपर को क्या कर सकते हैं, दोबारा से अनफोल्ड कर सकते हैं, यानी कि आप एरोप्लेन से दोबारा से प्लेन पेपर आप गेन कर सकते हैं ना। Activity three, activity three, take some dough and make a ball. आपने क्या लेना है, गूंदा हुआ आटा लेना है और उसकी एक बॉल बनानी है। Try to roll out a roti, और उससे क्या बनानी है आपने, एक रोटी बनानी है। फिगर 6.3 में दिखाया गया है यहाँ पर। You maybe you are not happy with its shape, क्या है, आप उसके शेप से खुश नहीं हैं। And was to wish to change it back into the a ball of dough again, तो आप उसको क्या कर सकते हैं, दोबारा से उसका गोला बना सकते हैं आटे का ना। अगर आपकी रोटी कहीं से टेढ़ी मेढ़ी हो गई है या फिर कहीं से फट चुकी है तो आप दोबारा से उसे क्या करें, क्या करके आ, मोड़ करके गोला बना सकते हैं। Now think about the three changes. अब आप इन थ्री चेंजेस के बारे में सोचो ज़रा। आपने एक्टिविटी 1 में क्या किया, एक बैलून लिया, उसमें आपने हवा भरी। दूसरे एक्टिविटी में आपने क्या किया, एक प्लेन पेपर लिया और उससे आपने एक एरोप्लेन बनाया। थर्ड एक्टिविटी में क्या किया आपने, आपने रोटी, आटे का गोला लिया और उसे रोटी बनाई, ठीक है। तो यहाँ पर what do they have in common, उन सब में क्या कॉमन था? Would it possible to get the balloon back to its original shape and size? क्या जो बैलून था वो वापस से अपने ओरिजिनल शेप और साइज में आया? Was the size of the paper same as before the and after making an aeroplane? क्या जो पेपर था उसका साइज एरोप्लेन बनाने से पहले और बाद में सेम था? Would it possible to get back the ball of dough again? क्या जो बॉल थी वो सॉरी जो रोटी थी उससे हमने दोबारा से ड्रॉट वापस प्राप्त कर लिया है? सारे जो अभी तक हमने एग्जाम्पल पढ़े वहाँ पर क्या हो रहे हैं, बैक चेंज जो हो जा रहे हैं। What do you conclude? अब आपने क्या सीखा इसमें से, क्या आपने कंक्लूड किया? In each of the three activities it is possible to get back to the material. इन सारी थ्री के थ्री एक्टिविटीज़ में हमने ये देखा कि पॉसिबल था बैक टू द मटेरियल, उस मटेरियल पर वापस जाना with which we started our activity. जिस एक्टिविटी को हमने जिस मटेरियल से स्टार्ट किया था उसमें हम वापस उसमें चले गए। If the answer is yes, it means that the change occurring in these activity can be reversed. अगर इसका जो आंसर है वो यस है तो हम जानेंगे या हमने जाना कि ये सारे चेंजेस जो अभी तक हुए इन एक्टिविटीज़ में वो क्या हुए, रिवर्स हो सकते हैं। Now let us repeat the same activity with a difference. तो चैप्टर का ये पार्ट यहीं पर कंप्लीट होता है। इससे आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.